गलो बच्छो मैं हें दी टीशर अंधली बर्मा कि इसले विडियो में बसे देक्क कि मैंने आप लोगों को पाथ एक भाषा पड़ाया था इसमें मैंने बतलाया था की भार्षा किसे करते हैं तो भार्षा अपने मन की भाव को विशारों को प्रकट करने की शादन को भार्षा रहते हैं इतना तो आप जानते हैं और फिर भार्षा के तीन रूप होते हैं पहला है मौखिक भार्षा दूसरा लिखिक भार्षा और तीसरा शांतियतिक भार्षा ये भी आपने जान लिया, तो हम आज उसी के अभ्याश से कुछ प्रश्णों के उत्तर लिखवाएंगे, जो कि मैंने कल ही बता दिया था आपको, इसले वीडियो में मैंने बताया था कि आप एक कॉपी लेंगे, जिस वन उसको आप लिखेंगे, तो आपने वैसा किया होगा ये मुझे विश्वाश है, तो आज उसको लिखेंगे, पहले तो लिखेंगे पार्थ, भाशा, अभ्यास, तो पार्थ एक लिखेंगे, उसके बार भाशा लिखेंगे, और अभ्यास लिखेंगे, ताकि पता चले कि हम किस पार्थ से किसका प्रश्ण उत्तर लिख रहे हैं पहला लिखेंगे नमबर वन में एक निम्रीखित प्रश्टों के उत्तर दो और उसके बार लिखेंगे को भाशा कीशे करते हैं पहला जश्न हो गया भाशा कीशे करते हैं तो भासा किसे कहते हैं? जिसके द्वारा हम अपने भाव या विचारों को दूसरों के शामने प्रकत करते हैं, तथा दूसरों के भाव और विचारों को समझते हैं, उसे भासा कहते हैं. ये हो गया आपका भासा किसे कहते हैं? पहला यानि क का उत्तर और ख यानि दूसरे प् इतने प्रकार होते हैं उसके नाम लिखो तो खौ का उत्तर हुआ भासा के कितने प्रकार होते हैं? हमने बताया था तो भासा के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं भासा के तीन प्रकार होते हैं पहला है मौकित भासा दूसरा लिखित भासा और तीश्रा शांकेति आप इसके बाद नम्मर एक का अभ्यास हो गया और अब हो गया इसका दो नम्मर दूसरा और तीशरा उसके प्रश्न उत्तर को आप अपने खुछ से बनाएंगे जैसा कि मैंने आपको किताब में पढ़ाया और शंधाया है उसके इसके लिए आप देखेंगे यहां अभ्यास में जो की दो और तीन खुद से आप बनाएंगे और भी हम लोग इस पर आगले वीडियो में इस पर बाते करेंगे नहीं शमल गयाएगा फिर हम समझाएंगे और आपसे बनवाएंगे भी अगर आपने बना लिया हुआ तो उसको जैसा मैं बताओं तो उसको मिला लेंगे फिर हम आपको स्कूल खुलने के बाद उसको देखेंगे और बतलाएंगे फिर करने बाद लाते हम स्बस्तिक के ब Store